हेलो इस्टूडेंट, वेलकम टू माई चैनल, मैथ फॉर किड्स आज हम पढ़ेंगे की एडिशन और मल्टिकेशन को किस तरह से लिखा जाता है जब हम एड करते हैं तो किस तरह से लिखा जाता है और मल्टिकेशन करते हैं तो किस तरह से लिखा जाता है है तो आप देख रहे हैं यहां पर कि यहां पर 1 Q2 active union वर गुरूप ठीक है दो एक गुरूप में कितने परीस है टू और गुरूप इतने हैं 1 2 3 4 5 6 7 8 यानि कि आप यह इस तरह से देख सकते हैं कि हमें 8 लोगों को यह पीर्स दी है और तो हमें बताना है कि 8 लोगों यानि कि एक लोग एक जो पर्सन है उसको हमने यानि कि टू टू पियर्स दी है لकर आठप लोगों को तो वो कितनी होई हम एक टूंठ करेंगे 1 साथ तो किस तरह से करना होगा हमें इन गृप में लिखना होता है तो एक एक बंदे को हमने कितनी दी टू पियर्स दी तो इस तरह से हमें कितने बंदे को दी हमने 1 2 3 4 5 6 7 8 तो इस तरह से हम टू टू करके हम 8 जगर लिख लेते हैं यानिकी 8 बार लिख लेते हैं 8 लोग हैं तो 8 बार हमने इनको लिख लिया और इनको हम add कर देंगे तो इस तरह से हम कर लेते हैं दो 2 प्लस 2 4 4 प्लस 2 6 6 प्लस 2 8 8 प्लस 2 10 10 प्लस 2 12 12 प्लस 2 14 14 प्लस 2 16 तो हम इस तरह से लिख लेते हैं और तो हमने यहां पर 16 इस तरह से हमने लिख लिया अब हमें इनको multiply करना है तो क्योंकि हम एक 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 करके इस तरह से बहुत लंबा हो जाता है तो हम इनको क्या करते हैं multiply करते के पता लगा लेते हैं जो आठ लोगों को हमने पियर्स दी है वो कितनी है तो हमने एक ग्रूप को ले लिया तो एक ग्रूप में हमारी कितनी पियर्स है टू है और ग्रूप हमारी कितनी एट है यानि कि एट लोग है और एक बंदे को हमने कितनी दी टू एक परसन को हमने टू दी तो हम इस तरह से ग्रूप इंटू यानि multiply by 2 ग्रूप multiply by जो जितनी हमारी ये पियर्स है एक ग्रूप में तो इस तरह से हमने कर लिया तो 2 टू एट जा 16 इस तरह से हम इसको addition में लिख लेते हैं और multiplication में इस तरह से लिख लेते हैं अब हम यहाँ पर देखिए यह apples दी हुए हैं यहाँ पर देखिए यह apples में और group में apples दी हुए हैं तो one group में कितने apples हैं one two three इस तरह से यह one group में three apples और group कितने हैं one two three four five यह इसको pair कह सकते हैं one pair में कितने होगे one two three और तो कितने pair होगे one two three four five यानि five हमने चार बच्चों को पांच बच्चों को हमने three three apple दिये तो हम उनको add कैसे करेंगे add हमने इस तरह ले करेंगे three plus three एक बच्चे का होगे फिर दूसरे बच्चे का होगे तीसरे बच्चे का भी three होगे फिर चोथे बच्चे का और पांच बच्चे का तो इस तरह से पांच बच्चे होगे अब इनको हमने three three apple दिये थे तो हमें पता करना है वह सारे apple कितने थे तो three plus three six plus three nine nine plus three twelve twelve plus three fifteen तो हमारा इस तरह से हमने लिख दिया और हमें इसको short में करना होगा हमें बहुत लंब इतना यह तो हमारा बड़ा हो गया बड़ी calculation होगे अब हमें short में करनी है तो short में करने के लिए हमें क्या करना होता है multiply करना होता है तो हमने हमें सिर्व क्या करना है हमें group देखना है यानि बच्चे कितने थे one two three four five five बच्चे थे ठीक है five हमने यह लिख दिया into एक बच्चे को हमने कितने दिया थी three apple दिये थे तो three इस तरह से और हमें three five जर फिप्टीन three का table पढ़ना है three five जर फिप्टीन तो हमारा हमें पता चलिए यह short में ही कि सभी बच्चों के पांच जो five बच्चे थे उनको हमें हमने कितने apple दिये थे यहां पर देखिए यह one group में कितने sunflower दे रखे one two three four four sunflower है तो हमें add करने के लिए हमें कैसे लिखना पड़ता है four plus four plus four कितने ग्रूप है one two three three group में है तो इस तरह से हम लिख लेते हैं तो हम इसको plus कर देंगे हम इस तरह से भी उखर लेते हैं one two three four five six seven eight nine 10 11 12 इस तरही से पिकर लेते और हमें यहां पर नम्बर में प्लस करना होता है Sop 4 प्लस 4 तरहा है 8 होता है 8 ग्रॉबस है 2 तो 12 का में यहां लिए अब इसको हम हमें शोट में करना है Short में करने के लिए आपको पताईहे कि हम लोगों को करना होता है तो हमारे एक ग्रुप में कितने थे 4 फ्लस हमें करना है multiply तो multiply multiply by कितने है 3 ग्रुप को लिक लेंगे हम एक ग्रुप में कितने है 4 है और group कितने है 1 2 3 3 है तो is equal to कितना हो गया 3 4 चा 12 इस तरह से हम short में पता लगा लेते हैं किसी जीज को अगर हम ज्यादा number होते हैं और उनको हमें count करते हैं और plus करते हैं जब सबको अलग-अलग plus करना होता है लेकिन हमें जब हमें short में करना होता है तो हम multiply कर देते हैं यहां पर देखे हैं 1 2 3 4 5 5 करते हैं और group कितने 1 2 3 3 तो हमें किस तरह से लिख रहा है 5 plus 5 plus 5 इस तरह से तो 5 5 10 10 5 15 इस तरह से हमें इनको plus करना होता है और हमें short करना है तो 5 मुल्डिप्लाइब बाई कितने 1 2 3 3 group है is equal to 55 15 तो हम इस तरह से होती आसान तरीके से हम पताय कर लेते हैं कि हम ने कितने लोगों को किसी वी चीज का हिसाफ लगाने के लिए ज्यादा होता है तो उसको हमें पता रहना कि हमने कितना-कितना हमने बाटा उसको वो कितना था तो multiply से हमें पता चल जाता और short में तो हम यहां में देखते हूं यहां पे चली दी हुई है red चली दी हुई है 1 2 3 4 वन गुरूप में कितनी है 4 चली है और कितनी गुरूप में 1 2 3 4 5 5 गुरूप में और चली एक गुरूप में कितनी है 4 तो 4 हमें 5 वार ही इसको प्लस करना होता है 4 को प्लस 4 प्लस 4 प्लस 4 तो कितनी है यह इस तरह से हमने कर लिया यानि कि जो यह हमें जो लिखा है यह 4 हमारी चली हो गई एक ग्रूप में और हमारे जो ग्रूप हैं वो 5 हैं तो हमने 5 भारी इसको लिख लेंगे 4 को तो 4 4 8 8 4 12 12 4 16 16 4 कितना हो गया 20 तो यह हमारी सारी चिलीज कितनी है 20 है अब हमें इनको short में करना है short में करने के लिए हमें क्या करना होता है multiply करना होता है multiply by 4 हमारी चिली है multiply by ग्रूप में 5 ग्रूप है square to कितना हो गया 5 4 जा 20 इस तरह से हम short कर लेते हैं चीजों को calculation हमारी short हो जाती है 1 2 3 4 5 6 अब यहां पर हमारे 6 even ग्रूप में 6 बनानाज है यहां पर भी 6 बनानाज है और ग्रूप कितने होगे 1 2 तो इस तरह से हम लेख लेंगे 6 plus 6 कितना हो गया 12 तो यह तो हमारा हो गया क्या हो गया प्लस का यानि add कर लिया हमने इनको अब हमें multiply करना है तो 6 multiply by 2 तो ग्रूप है तो हमने इस तरह से multiply कर लिया तू सीचा 12 तो वीडियो आज की यहीं तक अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो या मेरा पढ़ाने का तरीका अच्छा लगा हो तो आप मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और बैल आइकन को दबा कर अगले नोटिफिकेशन के लिए रेडी रहे हैं धन्यवाद